Hello friends, welcome to my channel Smart Learning Academy. In this video tutorial I am going to discuss about the calculation of PI, that is isoelectric point of any amino acid. Okay, तो जैसा कि आपने देखा होगा कि मैं बता चुका हूँ कि PI कैसे कैलकुलेट करते हैं टाइट्रेशन वाले वीडियो में। बट अगर आपके पास PK1, PKR और PK2 की वैल्यू दी हो और आप बता सकते हो कि वो एसिडिक अमीनो एसिड है, बेसिक अमीनो एसिड है, या उसका PI calculate आप with in 15 to 30 seconds calculate कर सकते हो। कैसे कैलकुलेट करते हैं वो मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में, ठीक है। तो शुरू करते हैं। Just suppose this is a first question. PK1 2.5, PKR is 4.5 and PK2 is 10.5। तो अगर जिनको नहीं पता है कि PK1, PKR या PK2 क्या होता है तो उनके लिए बता दूं कि जब primary carboxylic acid group that is COOH अगर प्रोटॉन डोनेट करता है तो उसको PK1 बोलते हैं। अगर प्राइमरी अमीन ग्रुप NH3+ अगर प्रोटॉन डोनेट करता है तो उसको बोलते हैं PK2। अगर R group जो होता है वो प्रोटॉन डोनेट करता है तो उसको बोलते हैं PKR, ठीक है। ये मैं अपने टाइट्रेशन वाले वीडियो में बता चुका हूं, तो जो लोग नहीं जानते वो प्लीज टाइट्रेशन वाला वीडियो रिफर करें। तो बात करते हैं पहले एग्जांपल की। PK1 2.5, PKR is 4.5 and PK2 is 10.5। तो what is the nature of this amino acid? Is it acidic और बेसिक? क्या एसिडिक होगा या बेसिक होगा बताइए, ठीक है। अगर सेकंड एग्जांपल की बात करें, PK1 is 3.0, PKR is 7.5 and PK2 is 10.5। ये किस नेचर का अमीनो एसिड है, ठीक है। आप इसी से बता सकते हो कि वो एसिडिक नेचर का होगा या बेसिक नेचर का होगा, ठीक है। एक वैल्यू है, थर्ड एग्जांपल की तरह बात करें तो PK1 is 3.0 and PK2 is 10.5। ये कौन सा अमीनो एसिड होगा? तो अगर मैं बात करूं, अगर आपने डाइप्रोटिक अमीनो एसिड टाइट्रेशन का वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज देख लीजिए, वहां से आपको पता चल जाएगा कि जो भी डाइप्रोटिक अमीनो एसिड होते हैं उनमें आर ग्रुप नहीं होता प्रोटॉन डोनेट करने के लिए, तो उनमें सिर्फ दो पीके वैल्यूज पाई जाती है, that is PK1 और PK2। PKR की बात उसमें करते ही नहीं, ठीक है। तो अगर PK1 और PK2 सिर्फ दिया हुआ है तो that means कि ये जो है वो सारे के सारे कौन से हैं, डाइप्रोटिक अमीनो एसिड कोई हो सकता है अगर सिर्फ और PK1 और PK2 की बात की जा रही है, ठीक है। अगर यहाँ पे बात की जा रही है कि PK1, PKR और PK2 है, या PK1, PKR और PK2 दिया हुआ है, जहां पे PKR की बात होती है, अगर PKR की बात हो रही है तो वहां पे क्या होता है कि एसिड अमीनो एसिड और बेसिक अमीनो एसिड का कॉन्सेप्ट आता है, ठीक है।
It can be either cysteine और टायरोसिन, जो कि मैं बता चुका हूं कि सिस्टीन और टायरोसिन जो होता है वो बेसिक अमीनो एसिड की तरह बिहेवियर फॉलो करता है, ठीक है। तो अगर बात की जाए, ठीक है, यहाँ पे दो कंडीशन है, ठीक है। अगर अब मैं पूछूं कि ऐसे अगर आपके पास डेटा दिया हुआ हो और आपको ये पता करना हो कि वो एसिडिक है, आप देख के बस डेटा बता सकते हो कि वो एसिडिक अमीनो एसिड होगा, बेसिक होगा, सिस्टीन होगा, टायरोसिन होगा और क्या होगा कि वो डाइप्रोटिक अमीनो एसिड होगा। तो पहला जो वो नेचर है कि उसमें क्या आपको देखना है कि वो उसमें पीकेआर की बात हो रही है कि नहीं हो रही है। अगर पीकेआर की बात नहीं हो रही है तो क्या है कि वो डाइप्रोटिक अमीनो एसिड है, वो एसिडिक, बेसिक, सिस्टीन और टायरोसिन नहीं हो सकता। अगर पीकेआर की बात हो रही है तो दो कंडीशन अप्लाई करना है आपको। पहला कंडीशन यहाँ पे है कि आपको चेक करना है कि PK1 और PKR की वैल्यू, कि PK1 और PKR less than 7 है कि नहीं है। यहाँ पे चेक करिए फर्स्ट एग्जांपल में PK1 less than 7 है, 2.5, yes it is less than 7, PKR 4.5, ये भी 7 से कम है, तो क्या होगा, कंडीशन 1 फुलफिल हो गया। अगर कंडीशन 1 फुलफिल हो रहा है तो कंडीशन 2 ऑटोमेटिकली फेल हो जाएगा, ठीक है। तो इस केस में आपको क्या करना है कि अगर PK1 और PKR दोनों 7 से कम है तो क्या PI की वैल्यू होगी, इन दोनों का एवरेज, PK1 और PKR का एवरेज। और जो भी ये जब ये कंडीशन फुलफिल करेगा तो वो किस नेचर का अमीनो एसिड होगा, एसिडिक। एसिडिक कौन कौन से होते हैं, एस्पार्टेट और ग्लूटामेट, ठीक है। तो जब कंडीशन 1 फुलफिल हो रहा है तो कौन सा अमीनो एसिड हो सकता है, एस्पार्टेट और ग्लूटामेट हो सकता है। और PI की वैल्यू क्या होगी, जो दो वैल्यू 7 से कम है आपको बस उनका एवरेज करना है, ठीक है। अगर PI second example की बात करें, ठीक है, कंडीशन 2 देखिए, कंडीशन 2 क्या कहता है, आपको PK2 और PKR को चेक करना है। क्या चेक करना है कि वो ग्रेटर देन 7 है कि नहीं है। अगर यहाँ पे देखिए PK1 is less than 3, PKR देखिए ग्रेटर देन 7 है, यस it is 7.5, तो ग्रेटर देन 7 है। PK2 ये भी ग्रेटर देन 7 है, तो क्या ये कंडीशन फुलफिल हुआ? हाँ, ये कंडीशन फुलफिल हुआ। जब सेकंड कंडीशन फुलफिल होगा तो फर्स्ट ऑटोमेटिकली फेल हो जाएगा, ठीक है। तो जब ये कंडीशन फुलफिल होता है तो आपको क्या करना है कि PK2 और PKR का एवरेज लेना है, ठीक है, PK2 और PKR का एवरेज लेना है। और ये जो जब कंडीशन फुलफिल होता है तो वहां बेसिकली कौन कौन से अमीनो एसिड आते हैं, बेसिक हो सकता है, सिस्टीन हो सकता है और टायरोसिन हो सकता है। बेसिक में कौन कौन से तीन अमीनो एसिड थे, ठीक है, आर्जिनिन, लाइसिन और हिस्टिडीन।
ठीक है, तो बेसिकली ये अमीनो एसिड्स हो सकते हैं जब ये वैल्यू दिया हुआ हो। ठीक है, अगर आपको देख के ही सीधे पीआई वैल्यू कैलकुलेट करना हो, ये भी ना पता हो कि वो कौन सा अमीनो एसिड है, तो आप बस पीआई देख के बता सकते हो कि वो एसिडिक होगा या बेसिक होगा। ठीक है, उसके बाद पीआई वैल्यू कैसे कैलकुलेट करना है, अगर पीकेआर की बात हो रही है तो आपको क्या करना है कि दो वैल्यूज देखनी कि लेस देन 7 है और ग्रेटर देन 7 है। इसमें लेस देन 7 है, जब दो वैल्यू लेस देन 7 है तो आप उसका क्या करना है, एवरेज लेना है, और अगर दो वैल्यू ग्रेटर देन 7 है तो आपको उन दोनों का एवरेज लेना है। ठीक है, सीधे सीधे आपको ऐसे कैलकुलेट करना है, आपको किसी भी फॉर्मूले की जरूरत नहीं है कि पीआई कैलकुलेट करने के लिए। आप सिर्फ PK1, PKR और PK2 value देख के बता सकते हो कि वो एसिडिक अमीनो एसिड होगा या बेसिक अमीनो एसिड होगा। ठीक है, और बिना फॉर्मूले के आप बता सकते हो कि अमीनो एसिड की पीआई वैल्यू क्या होगी। ठीक है, तो अगर एक एग्जांपल और बात की जाए तो क्या होगा, अभी मैंने आपको बताया कि कैसे देख के बता सकते हो कि आप पीआई वैल्यू से PK1, PKR और PK2 value से कि वो कौन सा अमीनो एसिड है और वो उसका पीआई वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो ये एग्जांपल देखते हैं। पहला एग्जांपल है PK1, PKR और PK2 का। PK1 दिया हुआ है 2.0, PKR दिया हुआ है 6.0 और PK2 11.0। तो अगर इसकी बात करें तो कंडीशन अप्लाई करिए, पहला PK1 is less than 7, हाँ ये सही है। PK2 PKR is less than 7, ये भी सही है। तो पहला कंडीशन फुलफिल हो गया। जब पहला कंडीशन फुलफिल हुआ तो सेकंड कंडीशन ऑटोमेटिकली फेल हो जाएगा। यहाँ पे इन दोनों का एवरेज ले लीजिए। ठीक है, ये होगा या तो एस्पार्टेट होगा या तो ग्लूटामेट होगा, और पीआई वैल्यू क्या होगा, 6 + 2 8 डिवाइडेड बाई 2, ठीक है, 4.0। ये वैल्यू क्या है, पीआई है, सीधे सीधे आ गया। ठीक है, अगर दूसरे एग्जांपल की बात की जाए कंडीशन अप्लाई के लिए, पहला कंडीशन क्या था, PK is less than 7, ठीक है। क्या PKR is less than 7, condition 1 fail हो गया। कंडीशन 2 अप्लाई करिए, PKR is greater than 7, हाँ ठीक है। PK2 is greater than 7, ठीक है। कंडीशन 2 की बात करें, ठीक है, कंडीशन 2 फुलफिल हुआ है, तो उसमें क्या है, इन दोनों का एवरेज दीजिए 11.5 प्लस 8.0, ठीक है। अगर इसकी बात करें तो 18.5, ये वैल्यू क्या हो जाएगी, 9.25, ये पीआई वैल्यू है। ठीक है, और पीआई जब ग्रेटर देन 7 है तो ऑब्वियसली वो कौन सा होगा, बेसिक अमीनो एसिड, या सिस्टीन हो सकता है या टायरोसिन हो सकता है। ठीक है, तो ऐसे आप कैलकुलेट कर सकते हो इजीली कि वो कौन सा बेसिकली अमीनो एसिड होगा और उसका पीआई वैल्यू क्या होगा। आपको किसी भी फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, आप बस PK1, PKR और PK2 value को देख के बता सकते हो कि उसका नेचर कैसा होगा और उसका पीआई वैल्यू क्या होगा। ठीक है, so this is the all about calculation of isoelectric point for the various amino acid. Thank you for watching my video. If you like my video, please do like and subscribe my channel. Thank you very much.